नमस्कार, मैं Sumant, welcome to Prepp IAS. आज हम आपको दे रहे हैं दो बेहतरीन टॉपिक। पहला हमारा है फाइनेंशियल इंक्लूजन पर, दूसरा हमारा है डबलिंग द फार्मर्स इनकम पर। आपको पता है कि रोज़ ये क्लास आठ बजे से आती है, जहां पर हम लोग डेली दो सवाल देते हैं। इन दोनों का आप आंसर लिखते हैं और सबमिट करते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप Prepp IAS पर। टेलीग्राम पर जाइएगा, Prepp IAS सर्च करना, तुम्हें ग्रुप मिल जाएगा, वहाँ पर अपना आंसर सबमिट कीजिएगा, हम उसे रिव्यू करेंगे डेली रात को आठ बजे। संडे को हम लोग ऐसे डिस्कस करते हैं, निबंध डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। डेली दो क्वेश्चन के जरिए हम दो टॉपिक आपके पूरा कंप्लीट करते हैं, पूरा मतलब कॉम्प्रिहेंसिवली सारे डायमेंशन कवर करते हैं उसको। जैसे कि आज का टॉपिक है फाइनेंशियल इंक्लूजन, पहला टॉपिक ये है। सेकंड है डबलिंग द फार्मर्स इनकम। सवाल देखते हैं, stating the significance of financial inclusion, analyse how JAM Trinity is facilitating it. सवाल के दो पार्ट हैं। पहला कह रहा है कि जो फाइनेंशियल इंक्लूजन है ना, उसका महत्व क्या है, क्या है इसका सिग्निफिकेंस क्या है, तो पहले हम इसको डिस्कस कर देंगे इंट्रोडक्शन में। उसके बाद जैम ट्रिनिटी क्या योगदान दे रहा है इसको बढ़ाने में, तो जो जैम ट्रिनिटी है ना, इसका योगदान बता देंगे अपने आंसर में, सेकंड पार्ट में। क्लियर है? चलो पहले कंटेंट देखते हैं, फिर हम आपको आपका जो आंसर है वो देखेंगे। क्या होता है फाइनेंशियल इंक्लूजन? आरबीआई के मुताबिक ensuring access to financial product and services, जो फाइनेंशियल जो फाइनेंशियल प्रोडक्ट है जैसे कि बैंकिंग सेवा, इंश्योरेंस सेवा, पेंशन प्रोडक्ट्स, ये सब हमारे भारत के जो सोसाइटी है उसके वनरेबल ग्रुप को खास करके अफोर्डेबल कॉस्ट पर जब ज़रूरत हो तब ट्रांसपेरेंट मैनर में मेन स्ट्रीम इंस्टीट्यूशंस के द्वारा, मतलब कि जो बैंक है, एनबीएफसीज हैं, उनके द्वारा जब प्रोवाइड किया जाता है तो उसको हम लोग फाइनेंशियल इंक्लूजन कहते हैं। सिंपल भाषा में बैंकिंग, इंश्योरेंस, पेंशन और दूसरी फाइनेंशियल सेवाएं जब हमारी जनता को अफोर्डेबल कॉस्ट पर एट ऑल टाइम प्रोवाइड किया जाए ट्रांसपेरेंट मैनर में, तो उसको हम लोग फाइनेंशियल इंक्लूजन कहते हैं। ठीक है, जैसे कि किसी गांव में बैंक नहीं है, वहां जाकर बैंक का ब्रांच खोल दिया गया, इसको हम कहेंगे फाइनेंशियल इंक्लूजन किया गया, मतलब कि उनको भी फाइनेंशियल सेवाएं प्रोवाइड करी गई। अब क्या महत्व है इसका, क्या करेंगे इंक्लूजन प्रमोट करके? सबसे पहली बात, जब आप फाइनेंशियल इंक्लूजन प्रमोट करते हैं तो लोगों को बैंकिंग की सेवाएं मिलती हैं, लोग फॉर्मल फाइनेंशियल सिस्टम को एंजॉय करते हैं, उसको यूज़ करते हैं, तो उनको बढ़िया जगह पर पैसा डिपॉजिट करने को मिलता है, जो सेविंग पर ब्याज है वो मिलता है, उनको रिजनेबल कॉस्ट पर लोन मिलता है। इस लोन को यूज़ करके वो अपना जो रोज़गार है उसे बढ़ाते हैं, कारखाने चलाते हैं। महिलाओं को जब रोज़गार मिलता है, एनजीओ, सेल्फ हेल्प ग्रुप का जो रोज़गार मिलता, जो लोन मिलता है ना, इससे सोशल एम्पावरमेंट होता है।
क्लियर है? फाइनेंशियल फ्रॉड रिड्यूस हो जाते हैं क्योंकि आपके पास फाइनेंशियल लिटरेसी आती है। आप समझ जाते हैं कि ओटीपी किसी को देना नहीं होता, एटीएम का पासवर्ड किसी को देना नहीं होता। दूसरी बात, अनसिक्योर्ड को सिक्योर किया जाता है, मतलब कि जिनके पास पेंशन की सुविधा नहीं है पेंशन दिया जाता है, जिसके पास इंश्योरेंस नहीं है इंश्योरेंस दिया जाता है, जिसको सेव करने की आदत नहीं है पैसा उसको सेव करना सिखाया जाता है बचत खाते के द्वारा। क्लियर है? इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जब आप पैसा सेव करते हैं, जाके बैंक में जमा करते हैं, तो बैंक उस पैसे को लोन में घुमाता है। जब वो लोन किसी मतलब किसी जो एंटरप्रेन्योर है उसको मिलता है, कारखाने वाले को मिलता है, तो उससे क्या होता है, वो अपना कारखाना एक्सपैंड करता है, जॉब क्रिएट करता है और हमारे इकोनॉमी में इनकम को बढ़ाता है। जो जनता है उसकी जो परचेजिंग पावर है उसको बढ़ाता है। एसेट डाइवर्सिफिकेशन, पहले आप केवल बैंक में ही पैसा जमा करते थे, अब क्या करते हैं, अब आप स्टॉक में निवेश करते हैं, अब आप म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट करते हैं, अब तो क्रिप्टो करेंसी का ज़माना है। तो ये सब बातें क्या है, जो फाइनेंशियल इंक्लूजन है ना, ये इसका महत्व है। आपको ये सारी चीज़ें मिलती हैं जब आप फाइनेंशियल इंक्लूसिव हो जाते हैं। अब सवाल का सेकंड पार्ट ये कहता है कि जैम ट्रिनिटी किस तरह से अपना योगदान दे रहा है। तो जैम में तीन चीज़ आता है, जे से जनधन आधार, जनधन बैंक जो है ना, जनधन अकाउंट, दूसरा है आधार, तीसरा है मोबाइल। तो हमारा जो इकोनॉमिक सर्वे है उसमें जैम की बात करी गई थी। कहा यह गया था कि भारत के सभी व्यक्ति का एक अकाउंट होना चाहिए बैंक में, इसको कहा गया जनधन अकाउंट। उस, उस बैंक खाते को आधार से जोड़ा जाएगा और मोबाइल नंबर से जोड़ा जाएगा। सरकार के द्वारा जो भी सब्सिडी दी जाती है ना, वो उस व्यक्ति के खाते में सीधी डिपॉजिट करी जाएगी। समझ गए? ये नहीं कि आपको जाकर कैश लेना है सरकार से, नहीं, आपके खाते में सीधा चला जाएगा, कोई बिचौलिया नहीं होगा, कोई दलाल नहीं होगा, और आपका जो पैसा है वो आपको सीधा मिलेगा बिना करप्शन के कट के। क्लियर है? तो यहाँ पर जो जे ए एम जनधन खाता, आधार और मोबाइल तीनों का जो महत्व है वो हम अलग-अलग देखेंगे। जैसे ही हमने जनधन अकाउंट खुलाया तो लोगों में जो सेविंग करने का जो आदत है वो धीरे-धीरे बना। बैंक में सेविंग का जो पैसा है वो जमा, वो जमा होना शुरू हुआ। बैंकों का जो क्रेडिट है वो मिला, मतलब बैंकों को फंड का एक्सेस मिला जिसको उन्होंने लोन में घुमाना शुरू किया। करीब 35 करोड़ जो नए अकाउंट हैं वो खोले गए थे और अभी ये जो जनधन अकाउंट है ना वो धीरे-धीरे ऑपरेटिव भी होने लगे हैं, मतलब कि लोग उसको इस्तेमाल करने लगे हैं क्योंकि उनके अकाउंट में एलपीजी गैस का जो सब्सिडी है वो आता है, किसान पीएम किसान स्कीम का जो 6000 रुपया है वो भी इनके खाते में आता है। तो जैसे ही इनके खातों में ट्रांजैक्शन शुरू हुआ तो ये बैंक खाते ऑपरेटिव हो गए और बैंकों को उसको मुनाफा मिलना लग गया। समझ के बाद डिपॉजिट हुए, विथड्रॉवल हुए, जो ट्रांजैक्शन में राइज है वो देखने को मिला। और जैसे ही ये हुआ डिजिटल इकोनॉमी बूस्ट हुई, प्रमोट हुई और हमारे इकोनॉमी में फॉर्मलाइजेशन बढ़ने लग गया।
क्लियर है? दूसरी बात, लोगों में बैंकिंग सेवाओं के प्रति जो भरोसा है बढ़ने लग गया। अब लोग तकिया के नीचे नहीं जाकर अपने खाते में पैसा जमा करते हैं। दूसरी बात है आधार। आधार से क्या हुआ, जो स्कीम में जो लीकेज होता था वो कम हो गया। मतलब कि आधार ने एक्सक्लूजन एंड इंक्लूजन एरर दोनों को कम कर दिया। दूसरी बात, जो फ्रॉड होता था उसे कम कर दिया गया। हर खाता एक व्यक्ति से जुड़ा हुआ होगा और उस व्यक्ति के द्वारा जो खर्चे किए जाते हैं उसको ट्रैक किया जा सकता है, ठीक है ना। प्लस जो इनकम टैक्स का जो बेस है वो भी हम-, हमारा ब्रॉड हो रहा है, क्योंकि हमें पता है कि कौन हाई वैल्यू ट्रांजैक्शन कर रहा है। आप इनकम दिखा रहे हैं 2 लाख रुपए, मगर आप खरीदारी कर रहे हैं 10 लाख रुपए की हर साल, फंसेंगे तो जरूर, क्योंकि सरकार को पता है कि आप आप कितना ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। दूसरी बात, माइक्रो एटीएम को यूज़ किया जा सकता है आधार के जरिए, और जो डीबीटी है, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, इसको भी इस्तेमाल किया जा सकता है आधार के जरिए ऑथेंटिकेट करके, ताकि जिसको सब्सिडी जानी है उसी के अकाउंट में सब्सिडी जाए। तीसरा है मोबाइल। मोबाइल के ज़रिए आपको आपका जो खाता है उसको जोड़ दिया गया है आपसे पर्सनली। जैसे ही मोबाइल, जैसे ही आपका खाते में कोई पैसा जमा होती है आपको तुरंत एसएमएस आ जाता है। सरकार की कोई भी स्कीम के बारे में पता चलता है आपको एसएमएस के जरिए आपके मोबाइल फ़ोन पर तुरंत। आप फ़ोन से जो पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं यूपीआई के ज़रिए, यूएसएसडी जो होता है ना एसएमएस के जरिए जो आप पैसे ट्रांसफ़र होते हैं वो भी हो सकता है। तो जनधन, आधार और मोबाइल तीनों बहुत ही कारगर टूल साबित हुआ है हमारे देश में फाइनेंशियल इंक्लूजन को प्रमोट करने के लिए, ठीक है। अब ये हो गया हमारा कंटेंट। आपके जो आंसर्स हैं उनको हम रिव्यू करते हैं। अब चलो देखते हैं। पहला सवाल है रोही राज का, बड़ा अच्छा लिखा हुआ है यार आंसर हैंड राइटिंग में, साफ साफ एकदम। Financial inclusion is the process of ensuring access to financial services and timely and adequate credit where needed by vulnerable group such as weaker section and low income group at an affordable cost. बढ़िया डेफिनेशन है, सिंपल जो कहा गया है। For example, if every person have an have open bank account, I hundred percent financial inclusion. ठीक है, एग्जाम्पल थोड़ा सा बढ़िया दे सकते थे कि लोगों का जब बैंक अकाउंट खुलता है, पेंशन सेवाएं मिलती हैं, तो उसको हम लोग इंक्लूजन कहते हैं, ठीक है ना। इसके अलग अलग डायमेंशन क्या है, इसके अलग अलग फायदे क्या हैं, पॉवर्टी रिड्यूस होती है, इजी क्रेडिट। देखो सेम बातें तुम नीचे भी लिख रहे हो तो कोई मतलब नहीं है ना। डायग्राम तुम तभी बनाओ जब तुम्हारा वर्ड कम हो जाए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ तुमने लिखा है इकोनॉमिक ग्रोथ, फिर तुमने लिखा है बैंक एफिशिएंसी, तो सारी बातें तो तुमने नीचे भी लिखी हैं, economic growth, bank efficiency, reduce poverty, service empowerment. तो जब सेम पॉइंट तुम्हारे नीचे लिखा, मतलब तुम, तुमको लिखना पड़ ही गया, तो क्या फायदा डायग्राम बनाने का। डायग्राम बनाओ तभी, और वही डायग्राम बनाओ जिसका वहां पर ज़रूरत हो, जो तुम्हारे वर्ड को मिनिमाइज करें। समझ के बात? तो इसका महत्व, बक्सा बनाना है यहाँ पे, कितने बार बताऊं, ठीक है ना। क्या फ़ायदा होता है सर? मुझे पता चलता है कि आपने सवाल का एक डायमेंशन कवर कर दिया बक्सा बना करके, प्लस प्रेजेंटेशन इंप्रूव होता है, बढ़िया दिखता है, ठीक है ना। अब तुमने लिखा है कि क्या क्या रोल है जन धन आधार मोबाइल का। Government has launched many flagship scheme to promote financial inclusion and provide financial security to empower the poor and unbanked in the country through Jan Dhan Aadhaar mobile trinity, ठीक है। The combination of Aadhaar, PMJDY and surge, ठीक है, as per estimate in March the total number of ना, हमको चाहिए कि क्या रोल हुआ है, मतलब क्या रोल प्ले कर रहे हैं जनधन आधार मोबाइल, समझ रहे ना। सिंपल भाषा में जैसे मैंने बताया अभी अलग अलग करके उस तरह का आंसर लिखो, ठीक है ना। चलो ये आंसर है मीनल का। इन तुमने पहले डिफाइन कर दिया है, जो डायमेंशन तुमने बता दिया है। कन्वर्जेंस तुमने महत्व कहाँ बताया है, बस इतने महत्व हो गया। अरे ऐसे कैसे, तुमने ज़्यादा फोकस किया है सवाल के सेकंड पार्ट पर, दोनों पार्ट पर इक्वली स्ट्रेस देना है यहाँ पर। क्यों सर? क्योंकि दोनों का सिम नंबर एलोकेट किया गया है, पाँच पाँच नंबर यहाँ पे, ठीक है ना। इसको ध्यान दीजिएगा, आपका आंसर बैलेंस होना चाहिए। सवाल का जो हर पार्ट है ना उसे आपको डिस्कस करना होगा, वरना नंबर में दिक्कत होगा। सोनाली तुम्हारा से मैंने पहले रिव्यू कर लिया है, अभी करते हैं रोहित, इसका मैंने देख लिया अभी आंसर, ठीक है ना। ये आंसर है रो आ, इसका आरती का। चलो हाँ, आ, कह रहा है रिजर्व बैंक के अनुसार वित्तीय समावेशन आय निम्न आय समूह और कमजोर वर्गों समूह जैसे, आ, ठीक है, तुमने बताया महत्व, पूरा सेंटेंस लिखो ना वहाँ पे, यहाँ पर पूरा जो लाइन है ना वो लिखो कि इसका महत्व क्या है, वित्तीय समावेश का महत्व क्या है, आर्थिक विकास बनाना, परिसंपत्ति विविधीकरण, वित्तीय धोखाधड़ी में कमी, बढ़िया पॉइंट है, ठीक है ना। पांच पॉइंट तुमने यहाँ पर लिखा है और फिर तुमने इसका जो आ, हाँ ठीक है, ट्रिनिटी की जो भूमिका तुमने वो लिखा है, तुमने अलग अलग लिखा है। मोबाइल बैंकिंग का क्या रोल है, जनधन का क्या रोल है, और यहाँ पे ठीक है आंसर बढ़िया है। और एक काम करते, तुम्हारा कंक्लूजन थोड़ा सा और सही कर सकते थे। हालांकि जैम ट्रिनिटी के परिणाम स्वरूप नए खाते खोले गए हैं, डीबीटी और मोबाइल बैंकिंग को बढ़ावा मिला है, अभी भी इसे वित्तीय समावेशन को मानकों किए जाने हैं। बढ़िया कंक्लूजन है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे, ठीक है। थोड़ा सा और क्रिस्प बना सकते थे कुछ रिकमेंडेशन दे करके कमेटी का, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये बातें हो गई। चलो अगला हम जो सवाल है वो देखते हैं। अगला हमारा सवाल है डबलिंग द फार्मर्स इनकम। सरकार कह रही है कि 2022 तक हम लोग किसानों का जो आय है वो डबल कर देंगे। तो कह रहा है कि जो इनकम ग्रोथ के सोर्सेज हैं वो कौन-कौन से हैं। सवाल को पढ़ करके किस किस पार्ट को आंसर करना है उसको नंबर कर दीजिए। आप इसको मेंस में भी कर सकते हैं, एग्जाम हॉल में कोई दिक्कत नहीं होता, ठीक है ना। हाँ, कुछ ओम आ, कुछ और वगैरह मत बना के आ जाना वहाँ पर, नंबर काट लेंगे वरना। Giving an account of these the sources of income growth जो गवर्नमेंट के द्वारा आइडेंटिफाई किया गया है, Mention the steps taken by the government, मतलब कि कौन-कौन से स्टेप सरकार के द्वारा लिए गए हैं। 15 मार्क्स का सवाल है, ढाई सौ आपको इसका आंसर लिखना है। तो करें क्या, पहले हम देखेंगे कि कि गवर्नमेंट का एम क्या है। गवर्नमेंट चाहता है कि फार्मर का जो इनकम है उसको डबल कर दिया जाए 2022 तक। इस, इस गोल को पाने के लिए सरकार ने एक कमेटी बनाई। उस कमेटी ने यह कहा कि 7 सोर्सेज हैं जहां पर हम लोग किसानों की इनकम को बढ़ा सकते हैं। क्या कर सकते हैं? 7 जगह पर फोकस करके किसानों का जो आय है उसको हम बढ़ा सकते हैं। पहले हम इन सातों सोर्स को देखते हैं। उन्होंने कहा कि जो क्रॉप का उत्पादकता है, प्रोडक्टिविटी है, इसको बढ़ाइए। जैसे ही फसल की उत्पादकता बढ़ेगी किसान की आय बढ़ जाएगी। लाइव स्टॉक मतलब जो मवेशी हैं उनकी उत्पादकता बढ़ाइए। जो गाय पहले देती है 2 लीटर दूध, अब वो देगी 5 लीटर दूध। क्यों देगी सर? क्योंकि उसको हम अच्छा खाना खिला रहे हैं, उसको हम पोषक तत्व दे रहे हैं, वैक्सीनेट कर रहे हैं, उसका देखभाल ढंग से रख रहे हैं। तो उत्पादकता बढ़ाने का तरीका होता है, जैसे कि फसल में आप टाइमली सिंचाई करेंगे, पेस्टिसाइड फर्टिलाइजर यूज करेंगे तो आपका उत्पादकता बढ़ेगी। अगला है रिसोर्स का जो यूज है उसकी इफिशियंसी बढ़ाया जाए। फॉर एग्जांपल, जब आप इरिगेशन करते हैं तो ड्रिप और स्प्रिंकलर का यूज कीजिए। अगर आप ड्रिप का यूज कर रहे हैं तो जो फर्टिलाइजर है ना उसको पानी में घोल करके पौधे की जड़ तक गिरा दीजिए। क्या बोलते हैं उसको? इसको बोलते हैं fertigation, F E R T I G A T I O N, fertigation बोलते हैं इसको। मतलब कि जो ड्रिप इरिगेशन है ना उसका पानी जो टपटप गिरता रहता है पौधे की जड़ तक, उसी में खाद घुल करके जड़ तक पहुंच जाएगा। दूसरी बात, जो कॉस्ट में सेविंग है वो करेंगे, क्रॉप का इंटेंसिटी बढ़ा देंगे। मतलब कि जिस एरिया में पहले हम लोग 10 पौधे उगाते थे अब वहां पर 20 पौधे उगाएंगे। ज़्यादा महंगे क्रॉप, हाई वैल्यू क्रॉप उगाएंगे जिसका डिमांड ज़्यादा है, जिसका वैल्यू ज़्यादा है। जैसे कि कई लोग मशरूम उगाते हैं, महंगा बिकता है, ठीक है ना। जो फार्मर को जो आय मिलती है, रियल प्राइस मिलता है, उसमें बढ़ोतरी करेंगे। जैसे कि एमएसपी वगैरह अनाउंस किया जाता है, वो काफ़ी हेल्पफुल होगा। नॉन फार्म ऑक्यूपेशन में हम लोग लोगों को धीरे धीरे शिफ्ट करेंगे, क्योंकि हमारा एग्रीकल्चर ओवर बर्डेंड है। तो वहां पर क्या देखने को मिलता है? डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। ये क्या होती है? जहां पर 2 लोग काम कर सकते हैं वहां पर 4 लोग को लगाया जाता है। तो जो 2 लोग हैं वो फालतू लगे हुए हैं ना एक तरह से, तो इसको हम कहते हैं डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। इसे हमको कम करना है कृषि में। तो ये 7 सोर्सेज हो गए इनकम के जो किसानों को होता है, मतलब हो सकता है जब इसको हम इंप्रूव करें तो। अब सरकार ने कौन सा कदम उठाया है? सरकार ने मार्केट रिफॉर्म लिया है। सरकार ने कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को इनकरेज किया है। इससे क्या होगा सर? जो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में कॉन्ट्रैक्टर है, जो कॉरपोरेट हैं, वो किसानों को बढ़िया क्वालिटी का इनपुट देगा, बीज खाद देगा, नया तकनीक लाकर उनको देगा कि तुम आलू को ऐसे उपजाओ। मान लो कि जो चिप्स वाला कंपनी है लेज, किसान को बोले कि मुझे इतना बड़ा बड़ा आलू चाहिए मुझे चिप्स बनाने के लिए, तुम ये बीज लो और तुम इस तरह से आलू उपजाओ।
तो किसान सीखेगा ना कि कैसे उपजाते हैं आलू। उसके बाद क्या होगा, जो अगल बगल बगल वाले जो किसान होंगे वो भी उपजाएंगे वैसे ही आलू कि देखो ये तो ऐसे आलू उपजा रहा है, बड़ा बढ़िया आलू होता है, बड़ा बड़ा सा, उसमें आँख मुँह भी नहीं होता आलू में। तो सरकार ने किया क्या, जो मॉडल कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट है ना, इसको बनाया और राज्य सरकार इसको इम्प्लीमेंट करेगा। ग्रामीण हाट को अपग्रेड कर दिया गया, मतलब कि जो एक मार्केट है उसको बनाया गया ताकि जो किसान है ना उसको एक्सेस मिले मार्केट का, उसकी फसल का सही मुआवजा मिले। ग्रामीण हाट को सेंटर ऑफ एग्रीगेशन के रूप में डेवलप किया जा रहा है, मतलब कि सभी जगह से किसान आएगा, अपना फसल यहाँ पर ला करके बेचेगा, उसको सॉर्ट वगैरह कर करके, मतलब अच्छे से उसको ट्रीटमेंट कर करके उसको फिर बाहर में भेजा जाएगा। दूसरी बात, e NAM national agriculture market online वाला, इसको बनाया गया है ताकि एक एरिया के किसान पूरे भारत में कहीं पर भी अपना सामान बेच सकता है। समस्या क्या होती है? समस्या होती है लॉजिस्टिक्स की। मान लो कि हरियाणा का किसान ने अपना फसल बेच दिया तमिलनाडु में, भेजोगे कैसे, ठीक है ना। तो एक किसान रेल चलाया गया था, थोड़ा सा उसको काम करने की ज़रूरत है, है ना। किसान रेल ना सर्च करना, उसको मिल जाएगा तुमको। अब क्या गया है, इनपुट को कम करने के लिए, इनपुट कॉस्ट कम करने के लिए सरकार ने सॉइल हेल्थ कार्ड इशू किया है, जिससे किसान को पता चलेगा कि उसकी मिट्टी में कौन से पोषक तत्व की कमी है, कौन से न्यूट्रिएंट उसमें कम है, तो वही से आप जो खाद है ना वो देंगे, मतलब कि जो फर्टिलाइजर का यूज़ है उसको कम किया जाएगा। दूसरा, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, तो इसके जरिए किया क्या जाएगा कि जो वाटर की एफिशिएंसी है, पर ड्रॉप मोर क्रॉप, इसको इंश्योर किया जाएगा। तो इससे जो वाटर यूज़ है वो कम हो जाएगा, जो पावर का बिल आता है, जो बिजली बिल आता है किसानों को, वो कम आएगा। तो जैसे ही हमारा इनपुट कॉस्ट कम हुआ तो जो मार्जिन है किसान का बढ़ जाएगा। अगला, जल शक्ति मंत्रालय बनाया गया है डेडिकेटेड, ये काम करेगा इरिगेशन पे। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के जरिए जो किसानों का जो क्रॉप है उसको इंश्योरेंस प्रोवाइड किया जा रहा है बहुत ही लो प्रीमियम पर। किसान क्रेडिट कार्ड के जरिए किसानों को लोन दिया जाता है, टाइमली क्रेडिट दिया दिया जाता है, केवल उसी अमाउंट पर जो आप निकालते हैं। उस कार्ड को यूज़ करके आप जितना रुपया निकालेंगे बैंक से, केवल आपको उसी अमाउंट पर ब्याज लगेगा, बाकी आपको नहीं लगेगा। प्लस इंटरेस्ट को सबवेंशन कर दिया जाएगा अगर आप टाइम पर पैसा जमा कर देते हैं तो, मतलब आपको ब्याज के दरों में छूट दी जाएगी। समझ गए? अगला है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। सरकार किसानों को छः हजार रुपया पर ईयर का जो इनकम सपोर्ट है वो देगा। यहाँ पर कृषि को डाइवर्सिफाई करने के लिए ट्री प्लांटेशन पर जोर दिया जा रहा है, मतलब कि हर मेड़ पर पेड़। फिर जो मधुमक्खी पालन है, डेयरी है, फिशरी है, सबको प्रमोट करने की बात करी जा रही है ताकि केवल फसल पर निर्भर ना रहे किसान, वो अपना इनकम डाइवर्सिफाई करे, अलग-अलग जगह से अपना इनकम निकाले।
समझ गए। फिर जो आपका खाद्य प्रसंस्करण है, जो फूड प्रोसेसिंग है, यहाँ पर 100% एफ डी आई अलाउ कर दिया गया है। संपदा स्कीम लॉन्च किया गया है जिसके, जिससे कि जो फार्मिंग वाले एरिया हैं वहाँ पर सप्लाई चेन बनाया जाए, मतलब कि खेत से लेकर के प्रोसेसिंग तक और वहाँ से लेकर के मार्केट तक पूरा जो फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड लिंकिंग है वो करी जाए। समझ गए। तो ये था हमारे साथ कंटेंट। हम देखते हैं आपका आंसर क्या है, आपने कौन-कौन से पॉइंट यहाँ पर लिखे हैं। ध्यान से आप आंसर सबमिट करेंगे तो आप इस तरह से इमेज बढ़िया से क्रॉप करेंगे और यहाँ पर नाम लिख देंगे कि मेरा आंसर कौन से टॉपिक का है, ठीक है ना। जैसे किसने लिखा है डी एफ आई 2022, ठीक है। चलो इसका आंसर देखते हैं हम लोग। इसने लिखा है doubling the farmers income by 2022 is an over, uh, overwhelming target which require, uh, sustained effort from all the stakeholder. तुमने मार्जिन नहीं दिया, पन्ना मोड़ो, मार्जिन दो ढंग से, ऐसे काम नहीं होगा। Government appointed committee in 2016 to address the issue of farmer income. It submitted its report in 2018 and identified 7 sources of income growth. बढ़िया है, तुमने सातों का नाम लिख दिया है बढ़िया से बना करके, चलो अच्छा है। Above mentioned sources of income growth will lead to achieving target of doubling farmer income by 2022. इसका जरूरत नहीं था, इस सेंटेंस का जरूरत नहीं था, तुम सीधे आ जाते स्टेप्स पर कि सरकार ने कौन-कौन से स्टेप लिए हैं। पीएम किसान सम्मान निधि, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, बी कीपिंग प्रमोट किया है सरकार ने, और क्या किया है, टेक्नोलॉजी मिशन लाया है सरकार ने शुगर और कॉटन के लिए, बहुत बढ़िया है। फोर्टिफिकेशन तुमने लिखा है, शाबाश, शानदार। Soil health card organic farming को प्रमोट कर रहा है, प्लस जो नया वाला है ना जीरो बेस्ड फार्मिंग, ठीक है ना। तीसरा अगला तुम्हारा है क्रेडिट फैसिलिटी, अ, किसान क्रेडिट कार्ड बनाया गया है, प्रधानमंत्री अन्नदाता आयुष मिशन अभियान बनाया गया है, पीएम आशा, बहुत अच्छा तुम कंटेंट तुम्हारा सही है। फिर ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए क्या किया गया है, ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए परंपरागत कृषि विकास योजना को प्रमोट किया जा रहा है, ठीक है। कंटेंट कोई दिक्कत नहीं है, कंटेंट तुम्हारा बढ़िया है। तुम्हारा 7 पॉइंट तुमने यहाँ पर लिख दिया, हो गया। पाँच, आठ पॉइंट तुमने यहाँ पर लिख दिया, बढ़िया है। 10 along with government other stakeholder like civil society, NGO, NABARD will help. तो तुमने 10 क्यों दिया यहाँ पर, 10 हटाओ, ठीक है ना। Along with a government other comma दो, other stakeholder like civil society, NGO, NABARD will help to facilitate achieving target of income 2022 because it's, uh, it, it is just not farmer income but also income of half population of the nation. बढ़िया कंक्लूजन है, ठीक है। चलो तो ये बातें हो गई हमारी आज की। अगला, आपको डेली टारगेट दिया जाएगा, मतलब कि हम लोग आपको पढ़ने के लिए देंगे कि आपको डेली क्या पढ़ना है, कितने समय में पढ़ना है। इसके साथ साथ जो सवाल मिलता है ना आपको लिखने के लिए, वो वीडियो में मिल जाया करेगा, आपको हम रिवाइज भी करवाएंगे। मतलब कि अगर आप तैयारी कर रहे हैं खुद से तो हम आपको कंप्लीट गाइडेंस देंगे और डेली कौन सा टॉपिक कितने टाइम पढ़ना है सब बातें बताएंगे, ठीक है ना। तो वीडियो जल्दी आने वाला है। वीडियो अच्छा लगा ये वाला लाइक, खराब लगा dislike. Thanks for watching, take care, जय हिंद।